Hello dosto, Aaj hum bat karne wale hai Hardik Himanshu Pandya, एक भारतीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खिलाड़ी है। उनके लाइफस्टाइल के बारे में बात करने वाले, जो एक ऑलराउंडर क्रिकेटर खिलाड़ी है, जिन्होंने बहुत ही कम उम्र में अपना मुकाम हासिल कर लिया है। Hardik panday कैसे अपनी लाइफस्टाइल जीते हैं, क्या आपको पता है? अगर नहीं पता तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। हार्दिक का पूरा नाम है हार्दिक हिमांशु पांड्या और उनका निकनेम है हैरी। दोस्तों, Hardik panday का जन्मदिन 11 अक्टूबर 1993 में सूरत गुजरात में हुआ था। 2023 के हिसाब से अब इनकी उम्र 30 ईयर चालू है। हार्दिक के पिता सूरत में छोटा सा कार फाइनेंस का बिजनेस करते थे, लेकिन इनका ये बिजनेस लॉस चल रहा था, जिसकी वजह से इन्होंने इस बिजनेस को फाइनली बंद कर दिया। इसके बाद इनकी पूरी family वडोदरा में शिफ्ट हो गई। और जब Hardik panday बहुत छोटे थे तब इनके पिता ने इनके भाई के साथ किरण मोरे क्रिकेट एकेडमी में एडमिशन करवा दिया। वहां पर वो क्रिकेट की ट्रेनिंग अच्छे से ले सके। और साथ ही साथ Hardik panday के पिता ने दोनों भाई का एमके हाई स्कूल में एडमिशन कर दिया। लेकिन क्रिकेट में ज़्यादा इंटरेस्ट होने के कारण Hardik panday 9 तक ही पढ़े। इंडियन एक्सप्रेस को दिए गए एक इंटरव्यू में हार्दिक ने बताया कि उनके एटीट्यूड के कारण उन्हें एक एज ग्रुप टीम से बाहर निकाल कर दिया था। अब चलिए दोस्तों, बात करते हैं Hardik panday की करियर की। Hardik panday ने अपनी करियर की शुरुआत 2013 में वडोदरा क्रिकेट टीम से की थी। हार्दिक 2013-14 में वडोदरा के सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीतने में काफी योगदान रहा है, जिसके बाद वो पल भी आया जिसका काफी दिन से Hardik panday इंतजार कर रहे थे। हार्दिक को 2015 के आईपीएल में खेलने का मौका मिला। उनको मुंबई इंडियंस की तरफ से 10 लाख रुपए मिले। इस दौरान वो सचिन तेंदुलकर के संपर्क में आए। मुंबई इंडियंस के लिए उन्होंने चेन्नई के खिलाफ धमाकेदार 8 बॉल पर 21 रन की पारी खेली और 6 विकेट भी लिए। मैच के बाद सचिन सर ने यह भी भविष्यवाणी कर दी कि अगले 18 महीने के अंदर ही हार्दिक टीम इंडियन के लिए भी खेलते नजर आएंगे। और कुछ हुआ भी ऐसा ही। एक ही साल के अंदर हार्दिक को Asia cup and T20 world cup में सेलेक्ट कर लिया गया। जनवरी 2016 को एक बार फिर हार्दिक ने वडोदरा की ओर से सैयद मुश्ताक अली टीम ट्रॉफी में हिस्सा लिया और उस दौरान उन्होंने 86 रन बनाए, जिसमें उन्होंने 6 छक्के भी दिए। Hardik panday ने अपनी इंटरनेशनल की शुरुआत T20 2016 से की। उन्होंने भारत के लिए पहला मैच 27 फरवरी 2016 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलकर किया। इस मैच में हार्दिक ने 2 विकेट लिए। उन्होंने पहला विकेट लिया क्रिस लिन का। और हार्दिक ने रांची में श्रीलंका के खिलाफ दूसरा T20 में वो युवराज सिंह और महेंद्र सिंह धोनी से आगे आए और 14 बॉल पर 27 रन बनाकर थिसारा परेरा का हैट्रिक शिकार बन गए। इस दौरान उनकी आलोचना भी काफी हुई। इसके बाद 23 मार्च को बांग्ला के खिलाफ पांड्या ने मैच के आखिरी 3 बॉल में भारत के लिए 2 कीमती विकेट लिए और भारत ने बांग्लादेश को 1 रन से हराया। और फिर 8 महीने बाद यानी 16 अक्टूबर 2016 को धर्मशाला में न्यूजीलैंड के खिलाफ अपना पहला इंटरनेशनल ODI match खेला। इस मैच में उन्होंने 32 बॉलों में 36 रन बना के साथ ही साथ 3 विकेट लिए, जिसके बाद से Hardik Pandya India cricket team का एक जरूरी हिस्सा बन गए।
और फिर 2016 के अंत में हार्दिक को इंग्लैंड के खिलाफ होम सीरीज के लिए टेस्ट टीम में शामिल कर लिया गया, लेकिन वो इस होम सीरीज को पूरा नहीं खेल सके। और PCI stadium में ट्रेनिंग के दौरान चोट लगने के कारण हार्दिक सीरीज से बाहर हो गए। इसके बाद उनका टेस्ट में डेब्यू 26 जुलाई 2017 को श्रीलंका के खिलाफ हुआ। इसी सीरीज के 3 टेस्ट में हार्दिक ने टेस्ट में अपना पहला शतक भी लगाया था। और अब फिलहाल हार्दिक को IPL की नई टीम गुजरात टाइटल में शामिल कर लिया गया और हार्दिक इस IPL team के कप्तान भी है। अब बात करते हैं हार्दिक पांड्या के हाउस के बारे में। हार्दिक का वडोदरा गुजरात में एक घर है और उनके घर की कीमत है 4 करोड़ तक, जो उनका family हाउस है। इस घर में हर तरह की फैसिलिटीज है। घर के अंदर एक जिम भी है और एक थिएटर भी है। आप इन गुजरात वाले घर की फोटोज और वीडियो देख सकते हो। दोस्तों, हाल ही में हार्दिक पांड्या और उनके भाई कृणाल पांड्या दोनों मुंबई में शिफ्ट हुए हैं, जहां वो 8 BHK में रेंट अपार्टमेंट में रहते हैं। आप इस घर की भी फोटो देख सकते हो। अब बात करते हैं हार्दिक पांड्या की family के बारे में। हार्दिक पांड्या के फादर का नाम है हिमांशु पांड्या। हार्दिक पांड्या की मदर का नाम है नलिनी पांड्या। हार्दिक पांड्या के भाई का नाम है कृणाल पांड्या और ये भी क्रिकेटर है। हार्दिक पांड्या की wife का नाम है नताशा स्टैनकोविन। इन दोनों की 2020 में शादी हो गई। नताशा एक एक्ट्रेस है और उनका एक बेटा भी है जिनका नाम है अगस्त्या। चलिए दोस्तों, बात करते हैं हार्दिक पांड्या की income की। नंबर 1, हार्दिक पांड्या को BCCI की तरफ से हर साल इन्हें 5 करोड़ रुपए मिलते हैं। नंबर 2, हार्दिक पांड्या की कमाई IPL से भी होती है। हर बार इनको अलग अलग प्राइस दी जाती है। पिछले साल तक हार्दिक पांड्या मुंबई इंडियंस के लिए खेलते थे, जिन्हें 11 करोड़ रुपए दिए जाते हैं। और अब ये नए टीम गुजरात के कप्तान हैं। इन्हें 2022 के IPL में 15 करोड़ रुपए दिए गए हैं। दोस्तों, हार्दिक पांड्या की income इनकी ब्रांड इंडोर्समेंट से भी होती है। एक ब्रांड इंडोर्समेंट से इनको करीब 1 से 2 करोड़ रुपए मिलते हैं। अब बात करते हैं हार्दिक पांड्या की Networth की। हार्दिक का टोटल Networth है 70 करोड़ रुपए। अब बात करते हैं हार्दिक पांड्या की कार कलेक्शन की। हार्दिक के पास एक से बढ़कर एक लग्जरी कार है। नंबर 1, हार्दिक पांड्या के पास एक जीप कंपास है जिसकी प्राइस है 25 लाख रुपए। नंबर 2, हार्दिक पांड्या के पास एक मर्सिडीज GLA 200 है जिसकी प्राइस है 36 लाख रुपए। नंबर 3, हार्दिक पांड्या के पास एक मिनी कूपर क्लब मैन है जिसकी प्राइस है 42 लाख रुपए। नंबर 4, हार्दिक पांड्या के पास एक ऑडी A6 है जिसकी प्राइस है 60 लाख रुपए। नंबर 5, हार्दिक पांड्या के पास एक रेंज रोवर वॉक भी है जिसकी प्राइस है 2 करोड़ रुपए।
नंबर 6, Hardik panday के पास एक मर्सिडीज बेंज G63 है जिसकी प्राइस है 2.2 करोड़ रुपए। नंबर 7, Hardik panday के पास एक लैम्बोर्गिनी हुराकन है जिसकी प्राइस है 3.73 करोड़ रुपए। तो ये थी Hardik panday की lifestyle की video. Video अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।